चीनी सेना द्वारा भारती सेनिकों पर किये गए काईराना हमले के बाद अब देश में विरोत की चिंगारी बढ़कना शुरू हो गई है जहां नगर में दो जगर चाइना का भारी विरोत किया गया जहां एक जगर चाइना के सामान की होली जलाई तो एक जगर चाइना के चंडे और चाइना के राष्ट्रपती के फोटो को आग के हबाले कर दिया गया और जमकर नारे बाजी करते हुए चाइनी सामान का विरोध किया, गदरपुर में अंतराष्ट्रिय हिंदू परिशत के कार्य करताओं ने शहीद हुए भारती सेनिकों को शद्दानजली देते हुए चीनी सेनिकों के खिलाफ जमकर नारे बाजी की, बता दे कि मंगलवार को चीनी सेनिकों द्वारती सेना पर पत्थराओ किया गया था, जिसमें भारती सेना के 20 दवान शहीद हो गये थे, जिससे देश में आक्रोश की लहर देखने को मिल रही है, जिसके चलते आज गदरपुर में अंतराष्ट्री हिंदू परिशत के कार्य करताओं ने भारती सेन चाइना के विरुद का स्लोगन लिखी तक्ति को लेकर में बाजार में चाइना के विरुद जम कर नारे बाजी करते हुए चाइनी सामान की होली जलाई है, इन्होंने कहा है कि चाइना ने धोके से हमला किया है और मोदी जी से इनको सबक सिखाने की भारी अपील की लेकिन अचानक सोम बार की शाम को चाइनीज सेना के द्वारा भार्सी जवान जो कि जामबा जवाने पूरे दुनिया में जाने जाते हैं उन पर पीठ पीचे हमला किया और हमारे 20 जवान शहीद हो गए बहुत दुख हुआ पूरा देश दुखी और आक्रोशित है हमारा मान मोदी जी से निवेदन है कि पूरा देश आक्रोशित है मानि मोदी जी ऐसा जवाब दीजे चीन को कि आने वाले सो साल में भी चीन अपने भुटने पर भी खड़ा ना हो पाए ऐसा जवाब दीजे यही इन 20 जवानों के 25 सची स्रंधांजरी होगी देश आक्रोशित है चा 2020 में भी यही किया हम कब तक सहते रहेंगे कब तक अपने जमबाज जवानों काम खोते रहेंगे चाइना के समार का वीरोत हम तो पिछले दो साथ से कर रहे हैं हमारे पूरे भारत में रहने वाले व्यक्ति यह से अपील है कि चाइना का आर्सिक बश्कार करिए सो बिलियां इसलिए हमने चाइना की बहुचकार भी के अपील किया है और उसके सवान के हुली भी जला ही आज़े